ओम शांति। ब्रह्मा कुमार चंद्रहास जी के बाबा द्वारा या यूँ कहें संस्था द्वारा विशिष्ट व्यक्तियों को भेजे गए ईश्वरीय संदेश के बारे में अनुभवों को आगे बढ़ाते हैं। ये संदेश इसलिए भेजे गए थे ताकि कल को कोई भी ये उलाहना ना दे सके कि प्रभु इस सृष्टि में आए, परंतु हमें सूचना भी ना मिली और हमें उस परम पिता ने निमंत्रण भी ना दिया। इस कर्तव्य की पूर्ति के लिए बाबा ने इंग्लैंड की प्रिंसेस एलिजाबेथ को बकिंघम पैलेस लंदन के पते पर भी पत्र भिजवाए। देखिए तो यज्ञ माता द्वारा लिखवाए गए एक पत्र में ये पत्र 16 मार्च उन्नीस सौ उनतालीस को ओम राधे ने अर्थात मम्मा ने अपनी ओर से भेजा था। उसमें ये पंक्तियाँ स्पष्ट संदेश दे रही थीं। वे लिखती हैं, प्रिय बहन, इस पत्र के साथ मैं आपको आत्मानुभूति के विषय पर कुछ प्रवचन संलग्न करके भेज रही हूँ। हमारे यहाँ के अनेक भाइयों और बहनों ने दिव्य दृष्टि द्वारा साक्षात्कार किया है कि निकट भविष्य में सृष्टि पर महासंकट की घड़ी आने वाली है तथा आत्मिक बल वाले लोग ही उस भयावह स्थिति का सामना कर सकेंगे और बच सकेंगे। आत्मिक बल विज्ञान बल अथवा अन्य सब प्रकार के बल से उच्च है और उन पर विजय पा सकने में समर्थ है। अभी जो विश्व युद्ध होने वाला है, उसका परिणाम उन सभी के लिए निराशाजनक होगा जो कि आत्मानुभूति के लिए पुरुषार्थ नहीं करते और अपने सच्चे धर्म की रक्षा नहीं करते। आपको मालूम रहे कि पृथ्वी पर दैवी साम्राज्य की स्थापना का समय बस आने ही वाला है और मेरी जो पाँच वर्ष की आयु वाले बच्चों से लेकर वयोवृद्ध लोगों की सेना है, वह इस कार्य के लिए तैयार हो रही है। इस अहिंसक सेना के विरुद्ध लोग बहुत शोर मचा रहे हैं। प्रिय बहन, आप भी आत्मानुभूति तथा विश्व का दैवी स्वराज्य प्राप्त करने का पुरुषार्थ करो। इस प्रकार बाबा हरेक को आत्म साक्षात्कार करने, अपने आप को जानने अर्थात सेल्फ रियलाइजेशन करने तथा पवित्र बनने के लिए जगाते रहते। माता जाति को तो वे विशेष प्रकार से प्रेरित करते थे, क्योंकि वे कहते थे कि यदि वे स्वयं जागकर दूसरों को जगाने का कार्य करें तो भारत का और विश्व का कल्याण हो सकता है। बाबा कहते थे कि माताओं के साथ तो बहुत अन्याय होता है, परंतु फिर भी कन्याएँ माताएँ सदा त्याग के लिए तैयार रहती हैं। जब कन्या विवाह करके मायके से ससुराल जाती है, तब वह भी उसका एक प्रकार से मरकर दूसरा जन्म ही होता है। वह कन्या पिछले संबंधियों को भूल अब नए संबंध जोड़ लेती है और अब माता पिता की बजाय पति तथा सास ससुर के मत पर चलती है। ईश्वरीय ज्ञान लेने के लिए भी मनुष्य को मर जीवा बनना पड़ता है, अर्थात दैहिक संबंधियों को भूल कर अब परमपिता परमात्मा ही से सर्व संबंध जोड़ने पड़ते हैं और अब अन्य के मतों को छोड़कर एक परमात्मा के मत पर चलना होता है। अतः कन्याओं माताओं के लिए ईश्वरीय ज्ञान प्राप्त करना सहज है, क्योंकि उन्हें धन और पद का नशा नहीं होता और एक संबंध को छोड़कर दूसरा तो उन्हें अपनाना ही पड़ता है। बाबा कहा करते थे कि आज माता सभी के आगे घूंघट निकालती रहती हैं और झुकती रहती हैं और उसे समाज में सन्यासियों ने तथा गृहस्थियों ने बहुत ही निम्न स्थान दे रखा है। जो माता मनुष्य की प्रथम गुरु है, उस माता का आज तिरस्कार होता है। पुरुष उसे बाएँ पाँव की एड़ी मानते हैं और उसे अपनी संपत्ति का वारिस भी नहीं बनाते, बल्कि जब चाहे उसे मार पीट कर घर से निकाल देते हैं तथा दूसरा विवाह कर लेते हैं। परंतु नारी को देखो, वह पति के मर जाने पर कितना रोती है। वह प्राय दूसरा विवाह नहीं करती और कहीं कहीं तो विधवा नारी पति की चिता पर बैठकर सती भी हो जाती है। अतः नारी के लिए अब ज्ञान चिता पर चढ़ना सहज है। आज की कड़ी में बस इतना ही। अगली कड़ी तक ईश्वरीय संदेश जन जन तक पहुंचाते रहें। ओम शांति।